अगर आपको लगता है कि अपनी सुन्दरता को बर्करा रखने के लिए आपको काफी मेहनत करनी पड़ती है तो यह वीडियो आपके लिए होने वाली है खूब सूर्ती को बर्कराहने के लिए आज मैं अपस्zig शेयर करूंगी कुछ beautiful hacks सुनधता को बर्कराहने के लिए मैं सात्ता अज अपसाद शेयर करूंगी आसान तरीके जिस से आप beautiful इसान कि आप दिर्चा करे जाने कॉल की इस आउजिबाया है और फ्लेवर लेस होना चाहिए और जेल वाला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए तो आपको इचिंग हो सकते हैं या कोई भी रियाक्शन आपके टेस्ट पर हो सकता है अगर आप यूज करते हैं तो चलिए देखते हैं है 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 नुबर वान पिंपल ट्रीप्मेंट पिंपल्स को रिमूव करने के लिए आपको चाहिए थोड़ा सा पेस्ट और इसमें आपको एड़ करना है इसको आप अच्छी से इस तरह से मिक्स करने के बाद आपको जहां पर भी पिंपल्स हो उसको इस तरह से आप ले और लगा ले दो से तीन निर्ट तक आप इसे लगा कर रखें और इसके बाद थंडे पाने से धो दें नमक एन तूथपीस का कॉंबिनेशन पिंपिल्स के लिए हेल्दी और ब्लोइंग स्किन पाने का सबसे प्छा तरीका होता है क्योंकि नमक हमारे स्किन के पीएस लेवल को मेंटेन रखता है और हमारे स्किन के पोर्ट को ओपन करता है और हमारे स्किन की देट को निकालता है और एक्स्टा ओयल को निकालने में हमारी हेल्प करता है और टूथपेस के देक्ट ट्राइकलोन और पेपर मिंट पाया जाता है ट्राइकलोन हमारे पिंपल्स को सुखाने में हेल्प करता है और पेपर मिंट हमारे स्किन को ठंड़क पचाता है यह हमारे स्किन को एक आइस थेरपी देता है जो हमारे स्किन को ठंडक पहुचाती है तो दोनों का कॉम्बिनेशन पिंप्ल को रिमूब करने के लिए सबसे हेल्दी और ग्लोइंग स्किन पाने का सबसे अच्छा तरीका है है तो क्या आपका टूथ पेस्ट आपके दांतों के पीलेपन को साफ नहीं कर पा तो दांतों के पीलेपन को दूर करने के लिए अपने किसी भी पेस्ट के साथ यह बेकिंग सुड़ा आप या तो हाथ में ले ले या फिर इस तरह से आप आप अपने पेस्ट के उपर डालके जैसे आप नॉर्मल ब्रश करते हैं उस तरह से आप ब्रश करें या आप इस तरह से इस तरह से अपने हाथ में लेकर के बेकन सोडा को इस तरह से अपने हाथ में लेकर के और ब्रश की हेल्फ से इस तरह से आप यूज कर सकते हैं है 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 नमबर थी रिमूब लाक है यह परिशानी स्किन के पोर्स बंथ और गंद की जमने के कारण होती है जित छोट छोटे ब्लाक डॉर्स की तरह दिखाए लेते यह मुस्लिए इस एडिया जने और इस चिन के एडिया में मुस्लिए पाए जाते हैं तो देखें इस के यह थोड़ा सा ग्राइंड शुगर है हंदर रखे हुआ है तो यह थोड़ा सा रुज वॉस वॉटर मैंने एक किया है कुछ ड्रॉप्स रुज वॉटर एडिया और इसको अच्छे से इस तरह से पाए रुज वश्वाटर ऐट तो गें और इस तरह से मिक्स करके आपे पे जिस्ट बनाए तो जहां पर भी आपको ब्लेकेट से इस तरह से आधर बाइए रहा दाए अर इसके हलगे हातों से सर्प्लें मुशल में मैं साज करते हैं इस तरह से कि इस तरह से दो से तीन मेरा आप मसाज करें और उसके बाद थंडे पानी से थोले या वाइप कर लिए कर दो